यानी शुरू में आपको भी काफ़ी सारे ताने सुनने पड़े होंगे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। तो ताना तो देखिए, ताने के बाद ही ताली होती है। दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम। सोशल मीडिया अभी के युग में भगवान है, उसके बदौलत ही अमरजीत को एक पहचान मिली है।
पहली बार जब आपको लगा कि हिमेश रेशमिया जी हमको बुलाए हैं मुंबई मिलने के लिए तो कैसा फील हुआ? अमरजीत जी आपके पिताजी क्या करते हैं? चलाते हैं आपके पिता?
हाँ तो
एक वाले के बेटे ने इतना बड़ा काम कर
क्या अगर कोई बड़ा अफसर है तो शायद हम ये चीज़ नहीं कर पाते। तो कहीं ना कहीं वो अच्छा ही है कि हम जिस फैमिली से बिलोंग करते हैं उस फैमिली में स्ट्रगल जाने।
बॉलीवुड में जब आप गए बड़े बड़े स्टार से मिले तो क्या आपको भी लगता है कि उसमें परिवारवाद चलता है?
तेरे बिन अधूरी है दर्द बेखुदी मेरी, तेरी आशिकी ने मारा तू है जिंदगी मेरी।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं अमरीश और आप देख रहे हैं Bharat Ek Nayi Soch. मित्रों, अगर आप लोग सोशल मीडिया पे एक्टिव होंगे तो कहीं ना कहीं इस चेहरे को आप लोग जरूर देखे होंगे और यह वही शख्स हैं जिनका नाम Amarjeet Jaikar है, जो कि समस्तीपुर के रहने वाले हैं और कहीं ना कहीं सोशल मीडिया के माध्यम से रातों रात वायरल हो गए थे और एक छोटे से गाँव से, एक छोटी सी झोपड़ी से निकल करके बॉलीवुड तक का जो सफ़र था, कहीं ना कहीं उसके पीछे कितना स्ट्रगल है, कितना मेहनत किए हैं, वही सब जानने के लिए आज हम इनके पुश्तैनी मकान पर पहुंचे थे। हालांकि ये बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, बहुत सारा इनका प्रोग्राम चलता रहता है जिसकी वजह से समय नहीं दे पाते हैं, लेकिन आज संजोगवश ये अपने घर पे मौजूद थे जिसकी वजह से आज हमसे मिल गए। तो इनसे सारे स्ट्रगल का जो मतलब कि पिछला जो भी मेहनत किए हैं उसके बारे में जानेंगे कि कैसे जो है कि एक झोपड़ी से निकल करके बॉलीवुड का सफ़र इन्होंने तय किया। अमरजीत जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आपको बधाई देंगे कि आप इस छोटे से गांव से निकल करके इतने बड़े लेवल पे आप गए।
Thank you so much. बस कोशिश थी, अब हुआ सब।
अच्छा, लोग कहते हैं कि सोशल मीडिया से रातों रात वायरल हो गए, तो क्या कहा जा सकता है कि हाँ वाकई में रातों रात वायरल हुए, उसके पीछे का कुछ वजह नहीं है?
नहीं, वजह तो बहुत सारा है।
जी थोड़ा आप बताइए, थोड़ा वजह क्या है?
सात आठ सालों से मेहनत करते आए हैं और जो पल्लवी, जो जहाँ से आप आए हैं, Bharat Ek Nayi Soch जो चैनल है, पल्लवी दीदी है, वो सबसे पहले मेरा इंटरव्यू ली थी, तो उनको पता है कि कब से मेरा जर्नी स्टार्ट हुआ है, कब से मेहनत कर रहे हैं।
हम्म जी जी। अच्छा, मतलब वो आई थी तो सब देखी, देख करके गई थी।
हाँ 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 हाँ।
अच्छा ये बताइए, आप मतलब जब वायरल हुए थे उसके पहले कब से गाना गाते थे आप?
वायरल आपको बताएं कि 2017 या 2016 से हम स्टार्ट कर दिए थे,
यानी पाँच साल पहले।
पाँच साल पहले।
और उस समय आपको कोई नहीं जाना,
इससे पहले नहीं, इससे पहले पाँच साल पहले तो हम मतलब प्रोफेशनली तरीका से हम आए थे सीखने के पर्पज़ से, लेकिन उससे पहले गाते थे।
मतलब शुरू से ही आपके मन में कीड़ा था कि हमको सिंगिंग के क्षेत्र।
हाँ हाँ हाँ, ये सिंगर बनना है वो नहीं था कि गाना है, गाते हैं फिल्म में जैसे कि हीरो रहता है, एक्टिंग करता है, तो हमको थोड़ी ना पता था कि हीरो एक्टिंग करता है, हमको लगता है कि वही गाता है।
हम्म
तो सोचे थे कि सिंगर नहीं गाता, वो एक्टर गाता है, तो हम हीरो भी बनेंगे गाने के साथ साथ, तब तो हम ही गा पाएंगे।
हम्म हम्म
तो बाद में पता चला कि नहीं, जो ही, हीरो एक्टिंग करता है, पीछे ब्लैक प्लेबैक सिंगर होता है।
मतलब दोनों अलग अलग किरदार होता है।
अलग अलग बात जी।
अच्छा ये बताइए, पाँच साल में जो जो आप मेहनत किए हैं उसके पीछे गांव के लोग भी तो बहुत सारा कुछ सपोर्ट किए कि नहीं किए शुरू में?
नहीं नहीं, गांव के लोग क्या सपोर्ट करें। देखिए, अगर जहाँ से बिहार पुलिस हो, आर्मी हो, कुछ सरकारी जॉब होता है तो वो लोग को सपोर्ट किया जाता है कि हाँ चलो उस आ, शुरू से रहा है ना कि नौकरी करना नौकरी करना। अगर जो गांव से कोई कुछ नहीं किया और उस चीज़ में मेहनत कर रहा है तो उसको तो सब ऐसे ही बोलेंगे कि इससे कुछ नहीं होने वाला है। जब वो सक्सेस हो जाता है फिर उसके भी बच्चे लोग करने लगते हैं, तो ऐसा लग जाते हैं।
उसके पीछे लग जाते हैं।
हाँ
यानी शुरू में आपको भी काफ़ी सारे ताने सुनने पड़े होंगे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। तो ताना तो देखिए, ताने के बाद ही ताली होती है, वही चीज़ है।
और ज़िंदगी का हिस्सा है ताना, कहीं ना कहीं सुनने को मिलेगा।
हाँ हाँ, अरे बिल्कुल बिल्कुल, जब तक ज़िंदगी रहे तब तक तो ताना मिलता ही रहेगा।
अच्छा ये बताइए, आज भी जो है कि काफ़ी लोग जलन भी करते होंगे कि लड़कवा कहाँ से कहाँ पहुँच गया।
अच्छा है, अगर जलन होता है मेरे बारे में दो मिनट किसी से बात करते तो खुशी की बात है कि जलन होते हुए भी मेरे बारे में चर्चा होता है।
मतलब वाकई में आज मुझे भी काफ़ी खुशी हो रही है कि मैं एक कहीं ना कहीं एक स्टार से मिला हूँ आज।
<laughs> अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, स्टार तो बस अभी लोगों लोगों का प्यार है, सपोर्ट है तो बस है।
लोगों का सपोर्ट ही है। जब वायरल हुए थे तो एक गाना गा रहे थे, हाथ में ब्रश था, चीठा था और गाते हुए जो, तो थोड़ा गाना सुनाइए तो एक कड़ी।
हम्म हम्म। हम्म। दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम, हो रब दी कसम यारा, रब दी कसम। यही गाना था।
अच्छा ये बताइए, आपके कौन दिमाग में मतलब कैसे आया कि इसी गाने को गाना चाहिए? आपको बहुत सारे गाने आते हैं।
देखिए, गाना तो बहुत सारा है, लेकिन मेरा गाना का शुरुआत यही गाना से हुआ था। हम शाहपुर पटोरी में एक मंच था, आदर्श कला मंच, तो उस पर हम शो का मतलब प्रोग्राम एज ए कंटेस्टेंट के रूप में गए थे, तो मेरा गाना यहीं से शुरुआत हुआ था।
जी जी।
तो सोशल मीडिया पे हम बहुत सारे गाना डालते थे लेकिन वायरल नहीं हुआ था। लेकिन सडनली हम ब्रश करते हुए गए उधर, मतलब कोई सोचे नहीं थे, कुछ नहीं, बस अपना वीडियो बनाए, अपलोड कर दिए। और मेरे मुंह से मतलब कैमरा खोलने से पहले होता ना कि दिमाग में थॉट कि हमको ये गाना गाना है, वो नहीं था। कैमरा ऐसे खोले, बस वही मुंह पे गाना आ गया।
कुछ भी गुनगुनाने लगे।
हाँ, मतलब नहीं, कुछ भी नहीं, मतलब ये गाना पहले तो सोच के जाते थे कि हमको ये गाना गाना है, लेकिन वो कैमरा में ऐसे ही ऑन किए और वो गाना हमसे गाया गया। ज़्यादा नहीं, एक डेढ़ मिनट का था और वो गाना वायरल हो गया। तो कहीं ना कहीं वो गाने से कनेक्शन है।
अच्छा, उसके पीछे बहुत सारे आप प्रोग्राम स्टेज शो करते थे क्या?
हाँ हाँ बहुत।
उसके पहले मतलब आप करते थे जब पहले के मुकाबले अभी स्टेज शो ज़्यादा मिला है कि पहले सही था?
हाँ हाँ, करते करते थे। अब भी अभी ज़्यादा मिल रहा है।
जाहिर सी बात है वायरल हुए। तो यानी आप भी मानते हैं कि सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म है वो छोटे छोटे लोगों को भी प्लेटफॉर्म का मौका देता है।
हाँ हाँ हाँ। सोशल मीडिया बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, बोले तो अपने आप में कि वही सबको सब कुछ बनाती है। जी।
कहीं ना कहीं जो है कि रातों रात वायरल हुए थे और पिछले आ, कितना दिन हो गया आपको वायरल हुए हुए?
हाँ, दो तीन महीना हो गया।
और तीन महीने में कहाँ से कहाँ पहुँच गए?
हम्म।
आप मानते हैं कि आपकी ज़िंदगी सोशल मीडिया ने बदल दी?
अरे सोशल, वही तो बोले, सोशल मीडिया अभी के युग में भगवान है, उसके बदौलत ही अमरजीत को एक पहचान मिली है। तो सोशल मीडिया से वो पब्लिक को सबसे ज़्यादा धन्यवाद देंगे कि वो लोग हमके मतलब मुझे चाहे हैं। लेकिन एक चीज़ देखें कि प्रोफेशनली लोग ज़्यादा नहीं, लेकिन जो ठेला चलाते हैं, जो ईट लेबर का काम करते हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा हमको पहचानते हैं, मतलब प्यार देते हैं, बहुत अच्छा मिल- मतलब लगता है। आप मुंबई में रहते हैं तो ऑटो चलाने वाला पहचान जाता है। सोचिए कि मुंबई ऐसा शहर है जो ऑटो चलाने का फुर्सत नहीं रहता है, लेकिन वो दो मिनट मेरे लिए देखते हैं तो बहुत खुशी मिलती है कि अरे वाह क्या बात है, ऑटो चलाने।
यदि आपका वीडियो मुंबई तक पहुंचा है।
हाँ हाँ हाँ, सब लोग जानते हैं मुंबई में, ऐसे चलते फिरते रहते पहचान ही जाता है।
अच्छा, ये बताइए, पहली बार जब आपको लगा कि हिमेश रेशमिया जी हमको बुलाए हैं मुंबई मिलने के लिए, तो कैसा फील हुआ आपको?
अ, हिमेश रेशमिया सर ने तो पहले नहीं बुलाया था, सबसे पहले सोनू सूद सर ने बुलाया था।
जी। जी।
तो इंडियन आइडल सेट पे गए, उसके बाद हिमेश सर बुलाए। और अभी तो शब्बीर अहमद सर जो सलमान खान सर के राइट हैंड हैं, शब्बीर अहमद जो तेरी मेरी गाना सुने होंगे, वही गाना अभी नहीं ओ लगदा दिल, उन्हीं का लिखा हुआ है, तो उन्हीं के साथ रह रहे हैं, बहुत सपोर्ट करते हैं वो लोग।
जी जी जी। हिमेश रेशमिया जी आपको एक गाना भी दिए थे गाने के लिए?
हाँ, एक गाना दिया, बहुत सारा अब तो गाना है तो गा- हम खुद भूल।
नहीं नहीं, वो आइडियल मंच पे दिए थे ना, बोले थे कि वो गा दीजिएगा तो आपका हो जाएगा।
हाँ हाँ, तेरी आशिकी ने हमारा, हाँ। हाँ हाँ हाँ।
हम लोग वो वीडियो देखे थे, हालांकि अभी तो आपसे फेस वैल्यू से मिल रहे हैं, लेकिन उस समय आपका वीडियो देखे थे आप।
हाँ देखिए, वो कोई प्लान वाला नहीं था, तो वहाँ पे जब जैसे ही गए तो वो बोले कि देखो ये गाना है, अगर तुम गा दिए तो ये गाना तुम्हारा हो जाएगा।
ये तुम्हारा
तो हम बोले ठीक है, मौका को हाथ से जाना नहीं चाहिए, बस वो बताए हम गा दिए, फिर हमको मिल गया गाना। और उसके साथ तो दस बारह गाना मिल गया हमको, तो अच्छी बात है।
आ, कहीं ना कहीं रातों रात आ, ये स्टार बने हैं, लेकिन उसके पीछे का जो मेहनत है ना, कहीं ना कहीं छोटी सी गलियों से गुजरते हुए बॉलीवुड का त-, बॉलीवुड तक का जो सफ़र है काफ़ी स्ट्रगल भरा रहा है। इस गांव में देखा जाए तो सभी लोग किसानी करते हैं और किसानी करके मेहनत मजदूरी करके जो है कि अपने भ-, परिवार का भरण पोषण करते हैं, और इस बीच में जो है कि स्टार बने तो कहीं ना कहीं अपने आप में काफ़ी बड़ी बात है। अमरजीत जी, आपके पिताजी क्या करते हैं?
पापा का बारबर का शॉप है।
जी, मतलब बिजनेस से जुड़े हुए हैं।
हाँ, बिजनेस नहीं, बारबर सैलून।
सैलून, सैलून चलाते हैं आपके पिता?
हाँ हाँ, सैलून। हाँ तो
एक सैलून वाले के बेटे ने इतना बड़ा काम कर दिया।
कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मांझी जी थे वो थोड़ी ना, हाँ दसवां में वो थोड़ी ना कलेक्टर के बच्चा थे, वो भी तो हम ही लोग के जैसे थे, छोटे से गांव से थे, छोटे से इंसान थे, पहाड़ तोड़ ही दिए।
दशरथ मांझी
तो वही चीज़ है, मतलब पहचान आपको उस चीज़ से नहीं मिलती है। अगर हमारे अगर पिता अगर कोई बड़ा अ, अफसर रहते तो शायद हम ये चीज़ नहीं कर पाते। तो कहीं ना कहीं वो अच्छा ही है कि हम जिस फैमिली से बिलोंग करते हैं उस फैमिली में स्ट्रगल जाने, मेहनत को पहचाने, मेहनत को जाने, तो आगे बढ़े।
अभी भी वो, वो काम करते हैं पिताजी, वो कंटिन्यू चलता रहेगा।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ, तो <laughs> ऐसा तो ना, कभी ना कभी तो उस पर ब्रेक लगाएंगे कि हाँ चलो अब ठीक।
लेकिन गांव के लोग नहीं मानते ना, वो बोलते हैं कि हम यही से स्टार बन गए तू तो हम तो कमवा नहीं छोड़े, पापा लोग बोलते हैं ना।
हाँ तो हाँ तो देखिए वो चीज़ तो है, उसी से तो हम बड़े हुए हैं ना, तो वो चीज़ अभी तो चले गई।
अच्छा ये बताइए, आप प्रोग्राम करने के लिए आप जा रहे हैं,
हाँ, कल ही हम आए हैं और आज आप आ गए।
मतलब रात को वापस आए?
रात को दो बजे वापस आए हैं।
अभी हम आए तो देखे थे आप सोए थे, सो कर।
हम सोए, हाँ सोए हुए थे, आप देख ही रहे हैं, हम सो के उठे हैं, थोड़ा सा खाना खाए हैं, बाद बाकी सब उधर ही रख दिए।
अच्छा, कहीं ना कहीं मुझे काफ़ी खुशी हुआ इस बात का कि इस छोटे से गांव का लड़का जो है कि बॉलीवुड तक का जो सफ़र है वो तय किया। एक चीज़ और जानना चाहेंगे, बॉलीवुड में जब आप गए, बड़े बड़े स्टार से मिले, तो क्या आपको भी लगता है कि उसमें परिवारवाद चलता है कि मेरा बेटा है तो वही स्टार बनेगा, फिर उसका बेटा स्टार, ऐसा चलता है क्या आपको लगता है वहाँ?
ऐसा कुछ नहीं है, जैसा आप सोच रहे हैं, जैसे हम लोग फैमिली रहते हैं ना वैसे ही। देखिए सबसे बड़ी बात है कि आपकी मेहनत देखती है, हमको नहीं पता कि हम कितना मेहनत करते हैं। जो मेहनत करता है उसका हर एक लोग वहाँ साथ देते हैं और बॉलीवुड वाले बहुत ही अच्छे हैं, ऐसा नहीं है। अगर कुछ दिन पहले हम मिले, जिनका गाना गाए हैं दिल दे दिया, उनसे मिले, हिमेश सर से मिले, शब्बीर अहमद सर से मिले, कनिका कपूर को सब लोग जानते हैं, चिटिया कलैया जो गाना गाई है, उन लोग के घर पे हम गए, बहुत अच्छे से वो लोग ट्रीट करते हैं। ऐसा नहीं है कि तुम यहाँ से हो वहाँ से हो, फैमिली जैसे वो लोग ट्रीट करते हैं, बहुत अच्छा लगता है।
अच्छा, एक और चीज़ देखें, एक और चीज़ देखें, अक्सर बिहार के लोग भोजपुरी बोलते हैं, तो भोजपुरी गानों से आपने दूरी बना लिया, ऐसा क्यों?
कोई भेदभाव नहीं है, कोई भेदभाव नहीं। नहीं, दूरी नहीं बनाए, अगर अच्छे गाने मिलेंगे तो हम ज़रूर गाएंगे, ऐसा नहीं है कि
जैसे अथावे महोत्सव में गए थे तो ओढ़नी के रंग पियर गए थे,
हाँ इस टाइप का गाना मिले तो हम तो भोजपुरी भी गाएंगे। महीने में अगर दस गाना मिलता है तो दस गाना हम वैसा करेंगे।
मतलब अश्लील नहीं चाहिए,
अश्लील नहीं चाहिए, बस जो गाना है जैसा हम बताए, ओढ़नी के रंग पियर हो गया, बहुत सारे अच्छे अच्छे गाने हैं।
मतलब परिवार के संग बैठ के सुना जा सके, तो यानी भोजपुरी में भी आप इंटरेस्ट रखते हैं।
हाँ हाँ हाँ, पक्का गाएंगे वो सब। हाँ क्यों नहीं, हम लोग भोजपुरी से हैं, हम लोग बिहार से हैं, तो भोजपुरी को कैसे छोड़ सकते हैं।
अब बताइए, अब बॉलीवुड का लड़का अगर भोजपुरी गाए तो थोड़ा अपने आप में थोड़ा वो लगेगा ना,
क्यों, मोहम्मद रफ़ी जी गाए हैं, ये अलका याग्निक जी गाए हैं, हाँ तो बहुत सारे बड़े बड़े जो सितारे हैं बॉलीवुड के, उन्होंने गाया है, ऐसा नहीं।
सबको ही गाया है, तो आपको भी मौका मिलेगा तो आप गाएंगे।
हाँ बिल्कुल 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 गाएंगे।
तो आप केवल स्टेज शो करते हैं कि गाना भी वगैरह भी शूटिंग हो चल रहा है आपका?
देखिए स्टेज शो तो करते ही हैं, लेकिन वहाँ गाना जो रिकॉर्डिंग होती है, शूट होती है, अभी फ़िलहाल बहुत कुछ आने वाला है, अभी देखते रहिए,
आपके परिवार में अभी पहले के मुकाबले सब कुछ सही हो गया है?
सब कुछ बढ़िया है।
भगवान का दुआ है, लोगों का प्यार आशीर्वाद आपको मिल रहा है।
हम्म, हाँ लोगों का प्यार है तभी तो भगवान का है। अब लोगों का प्यार मिला सोशल मीडिया पे तो भगवान है नहीं, सोशल मीडिया पे तो हमारे लिए भगवान जो पब्लिक है, जनता है, वही है, उन्होंने प्यार दिया, यहाँ तक पहुँचा दिया।
तो अभी लास्ट में जाते जाते कोई हमारे दर्शकों को एक छोटा सा कोई गाना सुना दीजिए अपने स्तर से कोई।
हम्म, जी। तेरे बिन अधूरी है दर्द बेखुदी मेरी, तेरी आशिकी ने मारा तू है जिंदगी मेरी, तेरी आशिकी ने मारा तू है जिंदगी मेरी। बहुत बहुत धन्यवाद।
कहीं ना कहीं Amarjeet Jaikar जी रातों रात स्टार बने, जिसके पीछे का वजह है कहीं ना कहीं गांव की गलियों से ही निकले। एक चीज़ आखिरी में ये जानेंगे अमरजीत जी, अश्लील जो गाते हैं उसको अश्लील मुक्त कैसे बनाया जाए, लोगों को क्या मुहिम चलाना चाहिए कि अश्लील मुक्त अपना देश अपना बिहार बन जाए?
देखिए गुटखा आप खाते हैं तभी दुकान में उपलब्ध है। अगर नहीं, जब तक, जब आप नहीं खरीदेगा तब तक वो दुकान से हट ही जाएगा। तो आप सुनना बंद कर दीजिए, गाने वाले सिर्फ साइड हो जाएंगे। तो आप सुनना बंद कीजिएगा तभी तो होगा ना। अगर आप मान लीजिए कि आ, कुछ ख़राब चीज़ खाते हैं, ठीक है, तभी तो आपको परोसा जाएगा ना कि हाँ चलो वो तो खा ही रहा है, जो हम दे रहे हैं वो खा ही रहा है। अगर उस चीज़ को आप आ, हटाइएगा, साइड कीजिएगा, तो वो फिर कहेगा भाई नहीं खाता है, इस चीज़ को हटा ही देते हैं, कुछ अच्छा देते हैं।
तो ये भी तो हो सकता है ना कि अगर गुटखा जो उदाहरण दिया उसको अगर हाँ। कंपनी ही बंद कर दे उस गुटखे को, तो
हाँ, तो ये भी अच्छी बात है। तो वही तो लोग जब तक सुनना बंद नहीं करेंगे तब तक वो तो करेगा ही ना।
अगर गाना ही बंद कर दिया जाए असली,
हाँ, तो तब तो तब तो और अच्छी बात है ना। अगर वो बंद हो गई तो वो बहुत अच्छी बात है।
यानी दोनों लोगों को तालमेल बैठा के चलना।
हाँ हाँ हाँ, देखिए पब्लिक पब्लिक अगर सुनना अगर बंद कर देगी तो वो नहीं चल पाएगा। कितना भी करेगा, कुछ भी करेगा, व्यूज़ ही नहीं जाएगा।
अच्छा, इसी अपने देश से बिहार से बड़े बड़े स्टार नहीं, जैसे अनु दुबे का नाम सुने आप? अनु दुबे गोपालगंज की रहने वाली अश्लील मुक्त गाना गाती हैं, एक भी आज तक अश्लील कोई गाना नहीं है, फिर भी वो स्टार हैं, आज बड़े बड़े लोग जानते हैं। और जो है कि बहुत सारे अपना कहा जाए तो भरत शर्मा व्यास को आप सुन जानते हो, फिर भी लोग जो है कि उसके बाद भी अश्लील गा रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ, उनको तो जानते हैं। अब वो इस टॉपिक पे तो हम कुछ नहीं बोल सकते हैं। अब लोगों की सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है। अब लोग जैसा सुनते हैं वैसा मिलता है उनको।
चलिए, कहीं ना कहीं दोनों लोगों को मिलजुल करके तालमेल बैठा करके उसके बाद से चलना होगा, तब जा करके अपने प्रदेश से, अपने राज्य से, अपने जिला से अश्लीलता को हटाया जा सकता है। और अश्लीलता को हटाने के लिए तमाम तरह की मुहिम जो चलाई जा रही है वो कितना सही है ये ज़रूर बताइएगा। और अमरजीत जी के बारे में आप लोग क्या सोचते हैं वीडियो को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।